तो अब आपको हम जया के पास वापस आए। जया, आप समझिए, वही हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि कि बहुत पूरी कोशिश थी कि अमृतपाल लोग लड़कों को रेडिकलाइज कर ले।
बिल्कुल।
इनको जल्लूपुर खेड़ा में इसने अपना ड्रग डी एडिक्शन सेंटर बना रखा था।
जी।
उस सेंटर में लड़कों को ले जाता था। माँ बाप अपने लड़कों को भेज देते थे कि भाई जाओ अमृत चखो। अमृत चखने का मतलब है कि आप धर्म के, जब कोई सिख अमृत चख लेता है तो जो पूरे नियम कायदे कानून होते हैं सच्चे सिख का, पगड़ी रखना, आ, जो भी कड़ा पहनना, कृपाण रखना, नशे से दूर रहना, तो वो अमृत चखा करके इन लड़कों को रेडिकलाइज करता था। तो इसका मॉडस ऑपरेंडी था। वो ड्रग डी एडिक्शन सेंटर भी सीज किया और उसको भी आगे कैसे जो लड़कों पकड़े गए, जो लड़के पकड़े गए थे उनको पंजाब पुलिस ने छोड़ा, क्योंकि उन लड़कों को नहीं पता था कि वो किस रास्ते पर उनको ये अमृतपाल ले जा रहा था।
बिल्कुल। उसकी अमृतपाल की असलियत कह सकते हैं, वो नहीं जानते थे कि उसकी मंशा क्या है और किस के तहत ये पूरा काम वो कर रहा है। यहाँ सौरभ, क्योंकि आपने वहाँ पंजाब में ग्राउंड में रिपोर्टिंग भी किया है, एक आ, हमने एक वक्त वो भी देखा था कि इंटरनेट को यहाँ पर जो है कुछ वक्त के लिए सस्पेंड किया गया था, कई गिरफ्तारियां, कई हिरासत में हुई, लोगों से पूछताछ करके उनको छोड़ दिया गया, लेकिन एक लंबा वक्त लगा है, छत्तीस दिन, और जो पकड़ा भी गया है वो तो वो पंजाब से ही पकड़ा गया, रोडे गांव से पकड़ा गया। तो यहाँ सवाल ये भी उठ रहा है कि आप ही के राज्य में वो बैठा हुआ था, एक वक्त लगा, हालांकि शांति बनाए रखना पंजाब के सामने, पुलिस के सामने, सरकार के सामने एक चुनौती थी यहाँ पर।
बिल्कुल, देखिए इसको दोनों तरीके से देख सकते हैं। एक तो नाकामी के तौर पे देख सकते हैं पंजाब पुलिस की कि भाई उनके हाथ से निकल गया, 35 दिन लग गए और अब जाकर के पकड़ पाए। लेकिन कामयाबी भी इस तरीके से देख सकते हैं कि शुरुआत में जब अजनाला जो हुआ था, अजनाला में जिस तरीके से इसके समर्थक अग्रेसिव थे, हथियार थे, पुलिस पर हमला कर दिया उन्होंने, क्योंकि हम खुद अजनाला गए थे और हम अमृतपाल के घर गए थे, अमृतपाल का इंटरव्यू भी किया हमने।
जी। जी।
हमें भी लगा कि अगर अमृतपाल को अगर हाथ डाला पंजाब पुलिस ने तो हिंसा होगी, क्योंकि इसके आसपास इर्द गिर्द हथियार बंद इसके समर्थक थे, आ, कई ऑटोमेटिक वेपन्स थे इनके पास, वो सब इलीगल है, वो भी बरामद कर लिए गए, सीज कर दिए गए।
जी।
तो मेरे को, हमें भी लगा कि हिंसा ना हो जाए, तो पंजाब पुलिस ने भी वक्त लगाया, लेकिन उनकी कोशिश रही थी कि किसी तरीके की कोई हिंसा ना हो।
हम्म। हम्म।
पंजाब में जो ये चाहता है अमृतपाल कि अगर कुछ हिंसा हो जाए तो उसका एक बड़ा मुद्दा बना करके पंजाब में वापस से उस मूवमेंट की बात करे, अलगाववाद की बात है, तो वो कामयाब नहीं हो पाए।
उसमें वो कामयाब नहीं हो पाया।
35 दिन लगे, लेकिन पंजाब पुलिस ने जो, जो हवा बना था, एक गुब्बारा बलून था कि अमृतपाल तो मतलब नया भिंडरावाला पैदा हो गया, बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा, उसको बस्ट किया।
हम्म। जी।
अब देखिए जैसे कि सुखचैन कह रहे थे कि पंजाब में जया एक हिंसा, हिंसा की कोई घटना नहीं हुई, कोई पत्थरबाजी नहीं, कोई सड़क जाम नहीं, कोई पथराव नहीं, कुछ नहीं हुआ, सब कुछ शांतिपूर्वक हो गया और एक गोली इस पूरे आ, आ, जो ऑपरेशन था उसमें नहीं चली है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन हाँ, 35 दिन लगे, 35 दिन नहीं लगने चाहिए थे क्योंकि सेंट्रल एजेंसीज, एजेंसीज थी, पंजाब पुलिस थी।
हम्म। बिल्कुल, केंद्रीय एजेंसियां भी लगी हुई थी। सौरभ, यहाँ पर क्या एक वजह यह भी लग रही है कि हाल फिलहाल हमने देखा अमृतसर के एयरपोर्ट से जो अमृतपाल की पत्नी है किरणदीप कौर, उनको रोक दिया गया था इमिग्रेशन के अधिकारियों ने।
तीन दिन पहले की ये बात है। क्या यहाँ ये भी एक वजह लग रही है कि अब उसके पास कोई चारा नहीं बचा था अमृतपाल के सामने और इस तरह से वो मजबूर हो गया था अपने आप को कन्फाइन करने के लिए उसी इलाके में, और यहाँ पर किस तरह से पंजाब पुलिस ने आखिरकार उसको गिरफ्तार किया, जैसे कि पुलिस ये दावा कर रही है?
आ, बिल्कुल जया, देखिए बहुत सारे चैनल्स के साथ चौतरफा दबाव बनाया जा रहा था। पहला दबाव कि अमृतपाल कोशिश कर रहा था कि वो रिफ्यूज ले ले, आ, आड़ ले ले, सहारा ले ले अकाल तख्त का।
हम्म।
उसने, आपको याद होगा, वीडियो रिलीज किया था हाइड आउट से, उसने कहा था कि अकाल तख्त सरबत खालसा बोला है।
जी। हाँ।
सरबत खालसा सिख धर्म का सबसे बड़ा, सबसे बड़ी मीटिंग कह लीजिए, उसमें सारे धार्मिक गुरु आते हैं और निर्णय करते हैं कि आगे कैसे करना है। तो उसने कहा कि सरबत खालसा बैसाखी को बुलाया जाए, और उसकी सरबत खालसा बुलाने का अधिकार अकाल तख्त के पास है।
हम्म। हम्म। हाँ।
लेकिन अकाल तख्त ने सरबत खालसा नहीं बुलाया। अकाल तख्त ने कह दिया कि भाई आप सरेंडर करिए, पुलिस के सामने सरेंडर करिए।
हाथ खड़े कर दिए थे कि आप या तो सरेंडर करिए।
और अकाल तख्त के जत्थेदार हरप्रीत सिंह ज्ञानी, उन्होंने कह दिया था कि बिल्कुल अमृतपाल को हम जगह नहीं देने वाले हैं, आप जाइए पुलिस के सामने सरेंडर करिए।
हम्म।
तो उसे जो अकाल तख्त का रिफ्यूज मिलना था नंबर वन, वो नहीं मिला।
हम्म। नहीं मिला।
नंबर टू, उसका चाचा पकड़ा गया जो उसकी रीढ़ की हड्डी था, उसका जो सबसे करीबी सहयोगी पप्पलप्रीत, जिनके जो दो मास्टरमाइंड कह लीजिए या बाएं हाथ दाहिना हाथ कह लीजिए, जिनके बिना पर जिनके साथ ही ऑपरेट करता था, दोनों पकड़ गए।
हम्म। हम्म।
तो उसका जो नेटवर्क था वो पूरी तरीके से ध्वस्त हो गया।
हम्म।
उसका जो जो फंड करता था दलजीत कलसी, वो भी गिरफ्तार है डिब्रूगढ़ में।
बिल्कुल। हम्म।
तो वो जाए कहां, पैसे कहां से आए? तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कि उसकी पत्नी जो लंदन जा रही थी, लंदन वो यूके सिटीजन है, किरणदीप कौर, हाँ 10 फरवरी को शादी हुई है, तब वो आई थी और वो एनआरआई हैं, लेकिन उनको पंजाब पुलिस ने रोका और पंजाब पुलिस ने साफ किया उनको डिटेन नहीं किया है, लेकिन चूंकि उनके खिलाफ लुकआउट सर्कुलर है, इन्वेस्टिगेशन पॉइंट ऑफ व्यू से उनको यहां रहना है, तो उसका परिवार भी यही है, तो आप कब तक छुपोगे?
हम्म। हाल ही में शादी हुई है फरवरी में, फरवरी में। हम्म। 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 हम्म।
आप 20 दिन छुप गए, 10 आप पकड़े ही जाते।
हम्म। हम्म।
तो अमृतपाल के पास जाने का कोई चारा जरिया नहीं था, लुकआउट सर्कुलर था, नेपाल को भी जो भारत सरकार।
हम्म। लेकिन यहाँ सौरभ चक्कर काफी कटवाए, क्योंकि कभी वो दिल्ली जा रहा है, कभी राजस्थान जा रहा है, कभी हरियाणा से, कभी सीसीटीवी फुटेज, कभी वो यूट्यूब के जरिए जो है अपना वीडियो जारी कर रहा है। बहरहाल इस पर हम चर्चा करेंगे, फिलहाल एक ब्रेक ले लेते हैं कि कैसे वो दुबई 2021 में यहाँ पर आया, वारिस पंजाब दे संगठन की कमान अपने हाथ में ली, क्या उसका मकसद था, क्या उसकी आगे की मंशा थी और कैसे उसको धरपकड़ कर गिरफ्तार कर लिया गया, इस पर हम चर्चा करेंगे।